So hey guys, welcome back to my YouTube channel. So friends, क्या आपने अभी भी workout करना शुरू किया है या आपने अभी भी कोई नई जिम शुरू की है या आपको workout करते हुए हो चुके हैं कुछ महीने बट फिर भी आपको कोई रिजल्ट नहीं मिल पा रहा। सो फ्रेंड्स, इसके पीछे कारण यह है कि आपको डाइट की बिल्कुल नॉलेज नहीं है, आप वही सादे दाल रोटी सब्जी खा रहे हो लेकिन आपकी बॉडी में Results नहीं मिल रहे। सो कैसे मिलेंगे Results, है ना। Workout हम कितना भी अच्छे से अच्छा कर सकते हैं लेकिन वैसे ही हमको अपनी डाइट में कुछ चीज़ें ऐड करनी होती हैं जिससे कि हमारे रिजल्ट फास्ट हो सके। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऐसे 5 बेसिक फूड्स जब आपने नई नई जिम शुरू की है, जैसे कि आपकी एज 15 से 20 साल की है और अभी आपने नई नई रनिंग करनी शुरू की है, कोई एवरीथिंग is आपके ट्रांसफॉर्मेशन, बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन के गोल्स हैं, आपके फिटनेस जर्नी की शुरुआत है, सो आप अभी उन फूड्स को खा सकते हो और अपनी फिटनेस जर्नी की शुरुआत कर सकते हो। सो गाइस, हम पहले नंबर पे बात करेंगे दलिए की, यानी कि जो गेहूं से बना होता है दलिया। दलिया एक ऐसी चीज़ है जो आपके फैट लॉस और वेट गेन दोनों आपकी ट्रांसफॉर्मेशन में आपकी हेल्प करेगा। ठीक है, जिन लोगों को मीठा दलिया पसंद है वो मीठा दलिया बना सकते हैं और जिन लोगों को मीठा खाना पसंद ही नहीं है वो नमकीन दलिया भी बना सकते हैं। दलिया एक ऐसी चीज़ है जो ईजिली हर जगह अवेलेबल है और मार्केट में सस्ता होता है बहुत ज़्यादा, कोई मतलब गेहूँ से ही बना होता है तो बिल्कुल सस्ता होता है। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ ऐड नहीं की जाती जिससे कि आपकी बॉडी को कोई साइड इफेक्ट देखने को मिलेगा या फिर इसके दाम महंगे होंगे। ठीक है, ये आपको ईजिली हर जगह पर सस्ते दाम में मिल जाता है। और गाइस, जो लोगों को मीठा दलिया पसंद है, जो मीठा दलिया खाते हैं लोग और जो वेट गेन कर रहे हैं उनको दलिया खाना चाहिए शाम को, यानी कि इवनिंग मील में, जो मील वो 4 से 6 के बीच में लेते हैं, डिनर और लंच के बीच की जो मील है उस समय अगर आप दलिया खाओगे, वो भी एक बन मतलब कि एक केले के साथ एक बन बनाना के साथ आप अगर दलिया खाते हो तो आपको बहुत अच्छे Results मिलेंगे वेट गेन में। ठीक है, और आपको बनाना है दूध वाला दलिया। दूध वाला यानी कि दलिया की क्वांटिटी कम होनी चाहिए, दूध की क्वांटिटी उससे डबल होनी चाहिए, तभी आपके जो वेट गेन में बेनिफिट्स हैं आपको ज़्यादा मिलेंगे। और गाइस, जो लोग फैट लॉस की सीरीज पे हैं उनके लिए दलिया खाने का समय है सुबह ब्रेकफास्ट में, और उन्हें खाना है नमकीन दलिया। उन्हें दलिया के बीच में वेजिटेबल्स ऐड करनी है, ऑयल की मात्रा काफ़ी कम रखनी है, हल्की सी आंच पे भून लेना है और फिर उसको बना लेना है। आप उसकी रेसिपीज यूट्यूब पे काफ़ी रेसिपीज अवेलेबल हैं, आप उस पर देख के उसको बना सकते हो। सो फ्रेंड्स, मैंने आपको दोनों तरह का दलिया बता दिया है कि आपको किस समय खाना है और अपने गोल्स के हिसाब से कैसे खाना है। सो फ्रेंड्स, सेकंड नंबर पे हम बात करेंगे ब्लैक चनों की, यानी कि जो काले छोले होते हैं वो आपकी बॉडी के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं, बेनिफिशियल होते हैं। उनके बीच का प्रोटीन होता है जो आपकी मसल रिकवरी के लिए, मसल गेनिंग के लिए काफ़ी अच्छा होता है और जो लोग फैट लॉस की सीरीज पे हैं उनके लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल रहता है। ठीक है, सो क्या करना है आपको, आपको रात को सोने से पहले एक साफ सुथरे बर्तन में पानी लेना है और उसमें 50 से 100 ग्राम चने यानी कि 1 से 2 मुट्ठी चनों को भिगो देना है, जो काले रंग के चने होते हैं। और फिर अब जब आप उन्हें सुबह उठकर देखोगे तो आप देखोगे कि उनके जो साइज़ है वो बढ़ चुका है और वो नरम हो चुके हैं, यानी कि खाने में आपको ईजिली आप उन्हें खा सकते हो चबाकर, ठीक है। बट 100 में से 70% लोगों की ये दिक्कत होती है कि उन्हें इसका टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब हम इसे खाते हैं तो इसे चबाते समय ये फूलने लगते हैं मुंह में और अंदर निकलना इन्हें थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। बट फिर भी ये हमारी बॉडी के लिए काफ़ी अच्छे हैं, बेनिफिशियल है, तो हमें इसे किसी ना किसी तरह खाना होगा, ठीक है। सो मैं बताता हूँ, जो लोग मीठा खा सकते हैं, जिन लोगों को मीठा अच्छा लगता है वो इसका सेवन गुड़ के साथ कर सकते हैं। आपको क्या करना है, उन चनों में से पानी है जो उसको फेंक देना है और जो चने हैं वो एक साफ बर्तन में ले लेने हैं और उसको गुड़ के साथ खाना है। कुछ लोगों की जो मतलब मैंने कुछ लोगों के मुंह से सुना है कि इसका जो पानी होता है वो भी बेनिफिशियल होता है, बट इसका पानी सच में ठीक रहता है। हमारी जो जब हम सुबह खाली पेट अगर इसका पानी पीते हैं तो काफ़ी हमारी बॉडी में जो आयरन है उसकी मात्रा अच्छी रखता है, ठीक रहता है। बट अगर हमने रात को जो चने हैं उनको अच्छे से साफ़ नहीं किया, ऐसे ही भिगो दिए, तो वो हमारी बॉडी के लिए अच्छा नहीं है। आपको अगर चने का पानी पीना है तो आपको अच्छे से साफ़ सुथरे चने पानी में साफ़ करके फिर उसको भिगोना है, तो उसका पानी पीना है, अदरवाइज आपको इसका पानी नहीं पीना, आपको इसका पानी फेंक देना है। सो गाइस, जिन लोगों को मीठा पसंद है वो इसका सेवन गुड़ के साथ करेंगे, और जिन लोगों को मीठा पसंद नहीं है वो क्या करेंगे, इन चनों को पानी में उबाल लेंगे। उबालने के बाद इनको एक साफ सुथरे बर्तन में लेके इसके बीच में टमाटर, प्याज, सैलड जैसी कुछ चीज़ें ऐड करेंगे और हल्का नमक, नींबू निचोड़ के इसको फिर एक यानी कि जैसे जो चना चाट होती है वो बना के इसको खा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, जो लोग फैट लॉस पे हैं वो तो चना चाट ही बनाकर खाएं, बट जो लोग वेट गेन पे हैं वो इसका अगर सेवन गुड़ के साथ करेंगे, गुड़ के साथ आप 50 से 100 ग्राम चने सुबह खाली पेट खाओगे तो आप खुद देखोगे कि कम से कम 15 से 30 दिन के बीच बीच में आपका वेट जो गेन होना शुरू हो जाएगा और आपका मतलब कि जो ट्रांसफॉर्मेशन गोल्स हैं, आपके वेट गेन जो सीरीज है उसमें आपको काफ़ी अच्छी मदद मिलेगी। सो फ्रेंड्स, थर्ड नंबर पे हम बात करेंगे ड्राई फ्रूट्स की, यानी कि बादाम, काजू, दाखा, मतलब कि यार कोई भी ड्राई फ्रूट्स हो, मैं पंजाबी च आ गया सी है ना, sorry. So friends, third number पे हम बात करेंगे ड्राई फ्रूट्स की। सो फ्रेंड्स, ड्राई फ्रूट्स में आपको अपनी जो स्टार्टिंग जर्नी है उसमें आपको सबसे पहले चाहिए बादाम। बादाम के बीच में जो गुड फैट्स होते हैं और जो कार्बोहाइड्रेट भी थोड़ी होती है, लेकिन प्रोटीन की मात्रा भी काफ़ी अच्छी होती है। एक बादाम में आपको 1 ग्राम प्रोटीन मिलता है, ऐसा बोला जाता है, ठीक है। सो मतलब कि खाने में आपको काफ़ी अच्छे रहते हैं, लेकिन इसमें भी एक कमी होती है कि कुछ लोगों की जो शिकायत है कि अगर वो ड्राई फ्रूट्स खाते हैं तो उनकी बॉडी में जो गर्मी बढ़ने लगती है और उनके जो फेस पे पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है और पीठ पे पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। सो गाइस, मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही होता है, जब मैं बादाम या कोई भी ड्राई फ्रूट खाता हूँ तो मेरे को नेक्स्ट या उससे नेक्स्ट दिन में ही मेरे फेस पे पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। पर गाइस, कुछ भी हो, अगर आपको अच्छे Results चाहिए, अगर आपको अपनी बॉडी ट्रांसफॉर्म करनी है तो आपको ड्राई फ्रूट्स खाने होंगे, ठीक है। सो आपको क्या करना है, आपको शुरुआती दिनों में अगर आपकी बॉडी में हीट पैदा होती है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको स्टार्टिंग में क्या करना है, आपको रात को सोने से पहले 4 से 5 बादाम, नॉर्मल सिर्फ 4 से 5 बादाम को पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह उठ के उसका छिलका उतार के खाना है। स्टार्टिंग में आप ये कर सकते हैं, यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आपको थोड़ा धीरे धीरे वो आपकी बॉडी में डाइजेस्ट होने शुरू हो जाएंगे और उसकी आदत पड़ने लगी, फिर आप उनकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हो, ठीक है गाइस।
अगर आपको वेट गेन करना है तो आप क्या करें, आपको रात को सोने से पहले 5 बादाम पानी में भिगोने हैं और उसके साथ आपको पानी में ही भिगो देनी है कम से कम 5 से 6 दाखें, जो किशमिश होती है वो उसकी 5 से 6 क्वांटिटी उसकी रखनी है और उसे पानी में साथ में भिगो देना है। सो फ्रेंड्स, सुबह उठ के आपका उसका छिलका उतार के दोनों चीज़ों को खा लेना है। आप इसे प्री वर्कआउट भी खा सकते हैं क्योंकि इसके बीच में जो गुड फैट्स होते हैं वो आपके वर्कआउट करने में काफ़ी हेल्प करेंगे। सो फ्रेंड्स, फोर्थ नंबर पर मैं बात करूंगा दूध और दूध से बनी चीज़ें यानी कि मिल्क प्रोडक्ट्स। अगर आपको अपना वेट गेन करना है तो आपको दिन में कम से कम 2 बार दूध पीना है और आधे से 1 लीटर दूध पक्का पीना है, because दूध के बीच में जो मिलने वाले प्रोटीन और कैल्शियम होता है वो हमारी हड्डियों और ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। और अगर आप दूध पीते हो तो आपका वेट बहुत ईजिली और बहुत जल्दी गेन होता है। और जो लोग वेट कम करना चाहते हैं उन्हें दूध से बनी चीज़ें यानी कि लस्सी, दही वगैरह ये सब खा सकते हैं और पनीर का सेवन भी कर सकते हैं, बट क्वांटिटी थोड़ी कम रखनी है। बट जो लोग वेट गेन कर रहे हैं उनको अच्छी खासी क्वांटिटी में दूध और दूध से बनी चीज़ों का सेवन करना है। सो फ्रेंड्स, अगर मैं आपको बताऊं कि दूध कब पीना है तो दूध आपको पीना है सुबह 11 से 12 के बीच में और रात को सोने से पहले। दूध आपको कभी भी पोस्ट वर्कआउट नहीं पीना है क्योंकि दूध हमारी बॉडी को स्लोली स्लोली लगता है। जब हम वर्कआउट करके आते हैं तो हमें एक फास्ट रिकवरी देने वाला प्रोटीन चाहिए होता है जो कि दूध बिल्कुल नहीं है। सो फ्रेंड्स, इसलिए आपको अपनी डाइट में मिल्क और मिल्क से बनी चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा ऐड करना है जो कि आपको आपकी बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन की सीरीज में आपको मदद करेंगी। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट नंबर पर हम बात करेंगे सैलेड की यानी कि सलाद। सो फ्रेंड्स, कुछ लोगों का ऐसा वहम होता है कि हम कौन सा फैट लॉस कर रहे हैं, है ना, भी हमें जो सैलेड खाना होगा, हम तो वेट लॉस कर रहे हैं, सॉरी हम तो वेट गेन कर रहे हैं, है ना। सो ऐसा कुछ नहीं होता गाइस। अगर आपको वेट गेन करना है या वेट लॉस करना है, फैट लॉस करना है, सो आपको सैलेड खाना बहुत ज़रूरी है। सैलेड के बीच के जो मिनरल्स, विटामिन्स वगैरह हैं वो आपकी बॉडी, ओवरऑल बॉडी की और ओवरऑल हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। सो आपको जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है खीरा। खीरा क्योंकि एक तो ईजिली हर जगह अवेलेबल है और गाइज वो सस्ता ही मिल जाता है। और खीरे के बीच में जो, जैसे खीरा अगर हम खाएंगे तो हमारी बॉडी में वाटर इंटेक काफ़ी अच्छी रहेगी, हमारी बॉडी का जो वाटर लेवल है वो बैलेंस रहेगा। सो आपको खीरा ज़रूर खाना है। और सैलड खाने का जो सबसे बेस्ट टाइम है वो है दोपहर को लंच से 15-20 मिनट पहले। आपको लंच के साथ सैलड नहीं खाना, 15-20 मिनट पहले खाना है अगर आपको ज़्यादा Results चाहिए, ज़्यादा अच्छे Results चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैंने आपको बताए कुछ बेसिक फूड्स जो कि बिल्कुल बेसिक थे, लेकिन आपको नहीं पता था कि उनको खाने का सही समय क्या है, कितनी क्वांटिटी में खाना है और कैसे खाना है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बनाने का मेन मकसद यही था कि आपको मैं बेसिक चीज़ें बता सकूँ कि आप यहाँ से पहले शुरू करो, फिर आगे जो एडवांस चीज़ें होंगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो गाइस, इसके साथ साथ मैं आपको और टिप्स देना चाहता हूँ कि अगर आपको अच्छे रिजल्ट चाहिए तो आपको अपनी जो वाटर इंटेक है वो अच्छी रखनी होगी। आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना होगा पूरे दिन में, कम से कम 8 से 10 गिलास आपको पानी पीना है, जिसमें से आपको आधा पानी गर्म पीना है और आधा पानी नॉर्मल पीना है। आधा पानी गर्म पीने का मतलब है कि आप पूरा दिन अगर गर्म पानी नहीं पी सकते, आप ऑफिस में होते हैं कहीं भी होते हो, लेकिन जब तक आप घर पे हो तो आपको गर्म पानी पीना है, because अभी सर्दी का मौसम आ गया है। अगर आप ठंडा पानी पियोगे तो वो आपको नुकसान पहुंचाएगा, इसलिए आपको थोड़ा वार्म वाटर पीना है और अपने जो वाटर इंटेक है उसको अच्छा रखना है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। सो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। Thank you for watching.